नमस्कार आप देख रहे हैं पंजाब केसरी मैं हूँ आपके साथ किता अंजुली जादों ब्रिटेन में एक भारतियों को पांच बार उम्र कैद की सजा दी जा चुकी है जी हां सुनकर आप भी हैरान रहे गए होंगे दरसल भारतिय मूल के एक डॉक्टर को ब्रिटेन की एक अपराधिक अदालत द्वारा दो आजीवन कारवास की सजा दी गई एक रिपोर्ट के अनुसार इस डॉक्टर को चार साल की अबधी में 28 महिलाओं के यौन उत्पीडन के मामले में पहले से ही तीन बार उम्र कैद दी जा चुकी है 53 वर्षिय मनीश शाह को पिछले महिने पूर्वी लंदन में अपने क्लीनिक में चार महिलाओं के खिलाफ 25 यौन हमलों के एक मुकदमे में दोशी पाये जाने के बाद बीते सुमबार को कम से कम 10 साल की दो आजीवन कारवास की सजा सुनाई गई पूर्व जन्रल प्रैक्टिशनर पहले से ही 90 पिछले अपराधों के लिए तीना जीवन कारवास की सजा काट रहा था ऐसे में आगे की जेल की शर्ते पहले ही दी जा चुकेंगे और आगे जो सजा दी जा रही है वो भी चलेगे शा को अब तक 15-34 वर्ष की आयू की कुल 28 महिलाओं के खिलाफी जौन उत्पीडन के 115 अपराधों का दोशी ठहराया गया है मुकदमे में सुना गया कि शाहने 2009 से चार वर्षों में अपने यौन संतुष्टी के लिए महिला रोगियों को अनावश्चक इंटिमेटेट टेस्ट के लिए इस्तिमाल किया बाराल डॉक्टर को अब कारवास की सजा दे दी गई है देखना ये होगा कि डॉक्टर को कब तक कारवास में भेजा जाता है फिराल ये मामला चर्चा का विशय बना हुआ है